अब दोस्तों आज में आपको बताने वाला हूँ एंड-to-end inscription mode क्या होता है या वो सकते वाटसप में end-to-end message क्या होता है या वो सकते वाटसप में end-to-end message क्या होता है या वो सकते वाटसप में end-to-end message होता क्या है दोस्तों बहुत लोगों के मन में समाल है कि वाटसप में security है कि नहीं या बोल सकते हैं एक्षॉल में वर्क क्या है यह कैसे यूज करते हैं कैसे काम करता है और यह कहां ऑप्शन मिलता है आपको वाट्सप के अंदर दोस्तों एक चीज बताने वालों दोस्तों वीडियो को मत करीगा वीडियो को पूरा देखेगा तो यह आप समझ पाए कि आप अपने कोई भी चीज सेंट करते हैं चाहिए मीडिया फाइल हो चाहिए आपके टेक्स मैसेज हो लोकेशन हो या कुछ भी आगर आप भेजते हैं तो जैसे ही आप हापर सेंट पे क्लिक करेंगे आप उसके बाद वो इनकरप्ट हो जाता है या बोल सकते हैं एक अनलोग करने ही ज़रूत नहीं होगी बैठेंट पे सब्वर्क होता है बस जैसी वो जाएगा उस बंदे पर डिलीवर्ट हो और वहाँ पर आटमेटिक अनलोग हो जाएगा और वहाँ पर रीड करेगा मतलब की मान लीजिए अगर आपने मुझे कोई मैसेज भेजा जैसी आप वहाँ पर सेंट पर क्लिक करेंगे सेंट पर क्लिक होते ही वो आटमेटिक इंक्रप्शन हो जाएगा इंक्रिप्ट हो जाएगा या बोल सकते हैं बाइनरी लेंग्विज में कंवर्ड हो जाएगा और जैसे ही वो मेरे पास आने वाला होगा मेरे पास जैसे डिलीवर् में लिखा है टेक्स लिखा है लो तो मैसे सेंड होने के बाद वह बाइनरी लेंग्विज में कंवर्ड हो जाता है वाटसप में 60 डीजिट का यूज करते हैं कोड को जब दोनों डीजिट मैच होते हैं मतलब जैसे कि आप और मुझे देख दूसरे को मैसेज कर रहे हैं तो आपके पास भी वही 60 डीजिट कोड दिखेंगे जो मेरे पास वाटसप पर दिख रहे होंगे आपके चैट पर और जो मेरी चैट पर दिखेंगे वह आपके पास भी दिख रहे होंगे कि मतलब दोनों बिल्कुल बराबर होंगे तो ही वो encrypt होता है नहीं तो वो error शूख कर देगा कि आपका encrypt tip नहीं है दोस्तों तो यह कैसे बता लगता है तो उसके बारे बता दूँ एक चीज़ और बता दूँ यह तरह का ऐसा system होता है माल लीजिए आपने किसी को बोला कि आ वहाँ पर वापिस अनलॉक हो जाएगा और जो भी उसका डेटा है आप इजीली वहाँ पर पढ़ पाएंगी जिनको आपने भीजाए तो वह होता है end to end encryption mode दो वाटसप पर यह कैसे चेक करें कि आपके पास encryption mode enable है या नहीं है या यह कहां पर आपको दिखता है तो दूस्त पास Geral को भीर तो यहाँ पर अपनी गत्राइगे नीचे की तरहें ओपर आप पर आएंगे तो आप पतलब उन्होंने साफ साफ जो कह दिया है कि इसको अगर आप इसको ओन करके अगर किसी को कुछ भेशते हैं तो उसको कोई भी नहीं पर सकता इवन वाटसप भी उसको रीट नहीं कर सकता नॉर्मली इसको रीट बेलको सेंड और रिसीवर ही पता कर पाएंगी इसमें क्या ड आइडिया जो भी आपके पास सिम होगी वह उसके पास जाएगा वहां पर उसको रीट कर सकता है रीट करने के बाद चाहे तो वह उसको पड़ सकता है और आपको मैसेज वहां पर टेलीगोट जाएगा मनलब कोई सेक्यूर्टी नहीं थी बट अगर आप एंट टो एंट के सब बहचते हैं तो कोई भी मैसेज आपको कहीं तक कहीं कोई रीड नहीं कर सकता फुल प्राइबसी से मैसेज जाएगा इवन वाट्सप भी उसको रीड नहीं कर पाएगी तो दोस्तों जैसा कि मैंने बता आया आपको यह option मिलने का माला है यह तो मैंने बता दिया आपको के तरफ आएंगे यहां पर आपको option मिल रहा है encryption का encryption पर जाएंगे तो आप देखेंगे verify security code आपको दिख रहा होगा यहां पर आप देखेंगे 60 वर्ट के डिजिट है 60 डिजिट है यह आपको देख रहे हैं अगर आप count करेंगे तो यह 60 डिजिट होंगे यह क्या होगा दो देखेंगा तो मतलब आपका जो चैट है and to encryption है कोई भी इसमें कोई दिक्कत नहीं है और पूरा डेटा आपका security से जाएगा अब मैं आपको यह तो हो गया मैं दोनों का आपको screenshot लेकर दिखा जाता हूं तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह मैंने दोनों चैट लगा दी है एक मेरे दूसरे WhatsApp पे और एक मेरे दूसरे WhatsApp मतलब दोनों conversation दोनों आपस महीं कर रहे हैं फिर भी अब आप देख रहे हैं दोनों के code बेलकुल सेम है मतलब यह end to end encryption मैं message है यह बोल सकते हैं यह जो chat है end to end encryption चाही है मतलब इसमें कोई भी अगर मैं कुछ data भी जूँगा तो उसको कोई भी रीड नहीं कर पाएगा इवन कोई बीच में WhatsApp तक उसको रीड नहीं कर पाएगा यह होती प्राइबसी वाला end to end encryption बहुत सारी एपस आज कले इसको सपोर्ट कर रही है like signals है और बहुत सारी एपस को सपोर्ट करती है ताकि कोई भी डेटा आपका लेक ना हो औ दोस्तो उमीद है कि आपको ही मेरे वीडियो पसंद आई होगी तो थेंक्यू दोस्तों अगर्वी वीडियो पसंद करें अगर आपको Cover I tooống कि शारा नहीं किया तो प्लीजिब मेरे चेनल मोच आपे नहीं किया तसए मीरे सब्सक्राइब क्या रही लिग दो सबस्ता करो को सबसे पहले मिले दोस्तों और हो सके तो मुझे इस्टाग्राम और फेजू फोलो करना भी ना बुलें इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा तो थैंकी दोस्तों